नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति और आज बात करने जा रहे हैं झारखंड की राजनीति पर, यानी कि झारखंड में चुनावी बिगुल बज चुका है। महाराष्ट्र और हरियाणा के बाद अब झारखंड में चुनावी लहर देखने को मिलेगा। यहाँ पर सभी पार्टी अपना दम दिखाने के लिए तैयार है। वहीं अगर बात की जाए लोजपा यानी कि लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान, यानी कि हाल ही में उन्हें राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया है चिराग पासवान, उन्होंने कहा कि झारखंड में हो रहे विधानसभा के चुनाव में उनकी पार्टी सैंतीस सीटों पर अपने दम पर चुनाव लड़ने को तैयार है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि झारखंड में पांच चरणों में चुनाव होने जा रहे हैं। तो वहीं महाराष्ट्र और हरियाणा के बाद अब बीजेपी के पास भी अब विकल्प है कि वो किसी और मुद्दे पर बात करें, बड़े मुद्दों के साथ-साथ जो छोटे मुद्दे हैं उन पर भी बात करें। यहाँ पर कांग्रेस के लिए भी अच्छा मौका है। ये जिस तरह से महाराष्ट्र और हरियाणा में जो टारगेट था बीजेपी का, उन टारगेट से वो जो उनकी उम्मीद थी उससे कम ही सीटें मिली हैं। तो यहाँ पर कांग्रेस के लिए सबसे अच्छा मौका है कि झारखंड में अपना दम दिखा सकती हैं। इसी के साथ ही लोजपा अध्यक्ष चिराग पासवान की बात की जाए, उन्होंने कहा कि झारखंड में हो रहे विधानसभा चुनाव के लिए उनकी पार्टी सैंतीस सीटों पर अपने दम पर चुनाव लड़ने को तैयार है। वहीं लोजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार यहां पहुंचे बिहार के जमुई से सांसद पासवान ने बातचीत में कहा कि केंद्र और बिहार की तरह ही उनकी पार्टी झारखंड में भी राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन में रहकर ही चुनाव लड़ सकती है। हालांकि झारखंड की लोजपा इकाई अपने दम पर चुनाव लड़ने का आला कमान पर द, बढ़ा दबाव है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि यहाँ पर यहाँ पर लोजपा के अलावा कांग्रेस भी अपना दम दिखाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। इसी के साथ ही बीजेपी भी अपना दम दिखाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। यहाँ पर जो मुद्दे हो जो मुद्दे सामने आएंगे वो किस तरह से हो आएंगे ये देखना दिलचस्प होगा। महाराष्ट्र और हरियाणा के बाद अब झारखंड में झारखंड में चुनाव होने जा रहा है। हालांकि हरियाणा में जिस दिन हरियाणा में जैसे ही चुनाव के परिणाम आए वहां पर सरकार बना ली गई, लेकिन महाराष्ट्र में अभी भी पेच फंसा हुआ है। मुख्यमंत्री पद को लेकर वहां पर अभी भी सरकार बनाने को लेकर सवाल बना हुआ है कि आखिर महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री कौन बनेगा। इसी के साथ ही बीजेपी ने आ, सरकार बनाने से इनकार कर दिया है क्योंकि उनके पास बहुमत नहीं है। तो वहीं शिवसेना जो है वो कांग्रेस का समर्थन लेने को तैयार है। लेकिन अब बात कर रहे हैं झारखंड में। झारखंड में चुनावी लहर देखने को मिलेगा, चुनावी बिगुल बज चुके हैं। वहीं पार्टियों की जो नाम है, जो सूची है, वो घोषित किए जा रहे हैं। इसी के साथ ही जो लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान है, वो भी अपना दम दिखाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। यहाँ पर उनका कहना ये है कि बिहार के यहाँ पर उनका कहना यह है कि बिहार की तरह ही उनकी पार्टी झारखंड में भी एनडीए में रहकर ही चुनाव लड़ना चाहती है। इसके साथ ही पासवान ने ये भी कहा कि झारखंड में लोजपा सैंतीस सीटों पर अपने दम पर चुनाव लड़ने को तैयार है। वो चाहते हैं कि गठबंधन में रहकर ही चुनाव लड़ा जाए। उन्होंने आशा व्यक्त की है कि अगले एक से दो दिनों में झारखंड में सीटों का मामला सुलझा लिया जाएगा। वहीं लोजपा अध्यक्ष ने अयोध्या मामले पर उच्चतम न्यायालय के फैसले का स्वागत किया है और कहा है कि इस निर्णय के बाद ऐसे मामलों पर होने वाले राजनीति पर भी लगाम लगेगा। इसी के साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि चुनाव आता था, राम मंदिर तथा अनुच्छेद 370 जैसे मामले सामने आ जाते थे, लेकिन अब विकास की बात होगी। जी हाँ, विकास की बात की जा रही है यहाँ पर। यहाँ पर जो चुनाव लड़े जाएँगे वो विकास की बातें करेंगे, ऐसा उनका कहना है। विकास यानी कि जो क्षेत्र में जो समस्याएँ हैं उन पर बात होगी। समस्याएँ क्या आती हैं? क्षेत्रों में समस्याएँ आती हैं, रोजगार की समस्या आती है, यहाँ पर पानी की समस्या आती है। सबसे बड़ी समस्या जो सामने आ रही है उभर कर वो है रोजगार की समस्या। बेरोजगारी सबसे ज़्यादा बढ़ती जा रही है। इसको लेकर यहाँ पर जो है वो मुद्दा उठाया जा सकता है। अब जो मुद्दे उठाए गए थे महाराष्ट्र और हरियाणा में, वो मुद्दे थे बीजेपी के तरफ से कि धारा 370 को लेकर था, राम मंदिर को लेकर हो रहा था, तो वहीं ट्रिपल तलाक को लेकर हो रहा था। जो मुद्दे होने चाहिए स्थानीय, वो मुद्दे नहीं उठाए जा रहे थे। तो यहाँ पर जो लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान, उन्होंने ये कहा है कि यहाँ पर विकास की बात होगी। अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिर पार्टी किन किन मुद्दों पर बात करती है झारखंड चुनाव में, झारखंड चुनाव प्रचार प्रसार में। वहीं जो चुनावी लहर है वो थोड़ा देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो सीटों पर जो नामांकन है वो भरे जा रहे हैं। इसी के साथ ही जो सूची है वो भी सामने आ रही है। इसी के साथ ही बता दें आपको कि झारखंड में जो चुनाव होंगे वो पाँच चरणों में होंगे। इसी के साथ ही आपको बता दें कि महाराष्ट्र और हरियाणा के बाद अब झारखंड में चुनावी लहर देखने को मिलेगा। अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिर झारखंड में आ, क्या होगा, किस क्या यहाँ पर बीजेपी की सरकार बनी रहेगी या फिर कांग्रेस सत्ता में वापसी कर सकती है या फिर अन्य पार्टियों को मौका मिल सकता है, ये सब देखना दिलचस्प होगा। अब ये तो चुनाव परिणाम आने के बाद ही पता चलेगा कि झारखंड में आखिर क्या बदलाव आएंगे। इसी के साथ ही आपको बता दें कि झारखंड में जिस तरह से महाराष्ट्र और महाराष्ट्र में जिस तरह से अभी मतभेद है गठबंधन को लेकर, तो यहाँ पर झारखंड में भी कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि बीजेपी को कहीं झारखंड में भी गठबंधन को लेकर कोई सवाल तो नहीं है। वैसे देखना दिलचस्प होगा कि आखिर झारखंड में किस तरह की राजनीति अपनाई जाएगी, किस तरह की नीतियां अपनाई जाना जाएंगी, चुनावी प्रचार किस तरह से होंगे, चुनाव में किन मुद्दों को लेकर बातें होंगी, ये सब देखना दिलचस्प होगा। आगे तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ और आपको इस बात पर क्या कहना है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नमस्कार।